नमस्कार साथियों केमपी गलोबल कोरिडोर की प्रियोजना हरियाना में दो बार से रुकती हुई नजर आ रही है पीछले दिनों हरियाना सरकार दोरा वाइदा किया गया था कि KMP Global Corridor यानि की कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस्वे के साथ साथ में पांच नए शहरों को बढाने की जो परिकलपना तेयार की गई थी उसमें दो शहरों को पहले चरण में बनाए जाने का कारिय किया जान में 50,062 हेक्टेर अक्षेत्र में बनाय जाने वाला था ये शहर इतने बड़े शहर होने वाले थे जो दिल्ली के अक्षेत्र फल से कई गुणा तक बड़े होने वाले थे ये पाच शहर दिल्ली जैसे पाच अक्षेत्रों के पराबर होने वाले थे और इन शहरों के लिए कई सरकारे प्रियास कर चुकी थे के एंपी वह एक्सप्रेस वे है जो दिल्ली के चैरो साइड के अक्षेत्रों में एक रिंग बढ़ाने का कारिये करता है हर्याना की कुंडली से लेकर के हर्याना के ही पलवल अक्षेत्र तक एक रिंग के रूप में दिल्ली के बाहरी आउटर अक्षेत्रों को क्रोस करता हुआ दिक्षण हर्याना के हिस्सों को हर्याना के बाकी हिस्सों से कनेक्ट करने का कारिये करने वाला ही यह एक मात्र एक्सप्रेस्वे है यह एक लंबी दूरी को तै करता है और इस एक्सप्रेस्वे के आज पास के एरिया में कई लाख एकड जमीन खाली पढ़ी है निकि करशियों गभूमी है उस जमीन पर सरकार ने सोचा कि इन फ्यूचर यहां पर शहरों के आबादी बढ़ती जा रही है तो केमपी कुडली मानेचर पलवल एक्सप्रेस्वे के साथ त्षा में पाच नए शेह मन को तयार करने का खाक्षा सरकार दवारा तयार किया गया थे पाच शहर पहला शहर इन में सोनिपत और बहत्दुर्गड़ के रकवे में तयार किया जाने वाला थे जिसमें 71601 हक्टिर जमीन पर इस को तयार किया जाने वाला था दूसरा शहर बादली और बहद्रुगड के अक्षेत्र में तयार किया जाने वाला था यह शहर 50,308 हैक्टेर जमिन पर तयार किया जाने वाला था नमबर तीन गुरुग्राम अक्षेत्र में तीसरा शहर तयार किया वाला ता जो गुरूगुराम, और फ्रीदाबाद के बीच के एरिया को मैं था एकaggio करने का कारीय ला दा यह है शहर 99,846 हरब अक्षेत्र में पैले नंबर पाच पाचवा शहर पलवल और फ्रीदाबाद के अक्षेत्र में डवल्ब होना था और ये शहर 50,106 हेक्टेर में फैलना था दिल्ली के हर्याना साइड के च्यारों तरफ के एरिया में इतनी बड़ी पलानिंग के लिए कई हजार करोडों का बजट सरकार को आशेकता अनुसार चाहिए था तो इसके लिए सरकार ने एक दूसरी पलानिंग को त्यार कर फरिदाबाद पलवल होडल जैसे अक्षेत्रों को के मास्टर प्लान को पहले चरण में सरकार दवारण डवलप करने का कारिये किया जाने वासला यानि कि सरकार सब से पहले यहां पर मास्टर प्लान के तहत इनी शहरों की परीकलपना को त्यार करने के लिए मास्टर प्ला तेयार करने का काम applies किया। और सरकार ने सोचा कि पहले master plans को त्यार कर दिया जाएंगा उस के बाद इन इस शहरों के बीच की जो भी खालि जमीन भचेगी उस जमीन को भी अलग-ज aç मष्य भड़़े master plan के तहट डवलप किया जाएगा जिससे शहर बढ़ाने में खर्चा भी कमाएगा और शहर की डवलपमेंट भी अच्छे से हो पाएगी और दिल्ली जैसे अक्षेतर में में बड़े लग बगए इन पाच शहरों को दिल्ली जितना बड़ा फैलने में भी आसानी मिल पाएगी सरकार ने परीकलपना को आगे बढ़ाने का कारिय करती है सरकार ने पहले चरण में दो शहरों की डवलपमेंट का कदम उठाया लेकिन आज चुनावी दोर के कारण वे कदम भी सरकार के ऐसे के ऐसे धरे दिखाई दे रहे हैं हर्याड़ सरकार इसे प्रोजेक्ट पर अगर काम करती तो दिल्ली जैसे बड़े शहर बढ़ने में ज्यादा समय नहीं लगता और जेवर एरपोर्ट से लेकर के नोड़ा, काजियाबाद, गुरुग्राम और इन अक्षेत्रों की आपस में गहरी कनेक्टिविटी हो पाती जिससे दिल्ली शहर की आबादी को भी मैनेज करने में काफी मदद मिलने वाली थी, NCR Planning Board के दवारा भी इस प्रोजेक्ट को मंजूरी देने का कारिये पिछले दुन किया गया था, NCR Planning Board भी चाता है कि National Capital Region के तहत आने वाले इन शहरों की परिकलपना को बढ़ाने में हर्याणा और उत्रप्रदेश के अक्षेत्र अपना योगद इन शहरों की development का काम करेगा, उसी परकार उत्रप्रदेश के गाजियाबाद बगपत के इलाकों में भी ये connectivity होने वाली है, जिस परकार आपने देखा होगा हर्याणा में KMP के साथ साथ में नए स्टेशनों का निर्मान कारिये भी इन पाच्चों शहरों के एक्षेत्र में किया जाएगा, यानि कि हाँ पर हर्याणा orbital rail corridor को KMP के साथ साथ में आगे तक बढ़ाने का काम किया जाएगा, जहाँ जहाँ से KMP जाता है, वहीं वहीं से हर्याणा orbital rail corridor भी जाएगी, और नए स्टेशनों का निर्मान कारिये दो फेज के अंदर किया जाएगा, ये फेज आ दिल्ली के चारो साइड के अक्षेत्रों के connectivity में आउटर लाइन का कारिये करेगी, यानि कि एक अगर आपको आज के दिन नोड़ा से अगर रोह तक आना है, तो आपको दिल्ली के अक्षेत्रों को क्रोस करना पड़ता है, कई बार आउटर नोड़ा जाकर आप KMP के मादम स सिद्धा बगैर दिल्ली में एंट्री लिया रोह तक आ सकती है, इस परकार के connectivity को मंजूरी देने का काम हरियाना उत्रपरदेश और दिल्ली सरकार पहले ही कर चुकी है, तो यह देखने का विश्य होगा कि MP Global Corridor के तहत क्या दिल्ली जैसे अक्षेत्र फल्ज के पाच नव बोर्ड के दवारा ही मंजूर और पास किया जा सकता है, अब यह देखने का विश्य होगा कोड़ सी सरकार इन पास शहरों के परानिंग पर ध्यान देती है, क्या NCRTC ने की National Capital Region बोर्ड भी अपना दखल देकर इन शहरों को बढ़नाने में सरकार परकिसी परकार का दबाव 54920 पर संपर्ख करें